हेलो दोस्तों, welcome back to tips। मैं हूं सरबजीत सिंह। आज हम करेंगे जर्नल का फोर्टीन सम TS Grewal की बुक से। चलिए देखिए अपनी बुक में फोर्टीन सम। इसमें लिखा है record the following transaction in the journal of Ashoka furniture trader Ludhiana Punjab. इसमें टोटल इलेवन ट्रांजैक्शन दी है जो हम वन बाय वन सॉल्व करेंगे और आपको इसका सारा ट्रीटमेंट भी समझाएंगे। और इसमें एक नोट दिया हुआ है, एंड में भी लाइन लिखी है क्या, सीजीएसटी और SGST at the six percent each on intra state sale and purchase and IGST is levied at the twelve percent inter state sale purchase. So पहली ट्रांजैक्शन है हमारे पास जैन फर्स्ट की, started business with cash rupees fifty thousand. अब कैश और कैपिटल दो अकाउंट इसमें ट्रीट होंगे क्योंकि ये ट्रांजैक्शन बहुत बार रिपीट हो चुकी है तो मैं बार बार एक्सप्लेन नहीं करूंगा। कैश हमारा कम्स इन हो रहा है, डेबिट करेंगे। कैपिटल ऑनर है, पर्सन है, गिवर है, क्रेडिट करेंगे। जर्नल का फॉर्मेट ड्रा कर लो, Journal Entries इसकी बन जाएगी। पहले तो ईयर कॉमन लिख लो 2018 और डेट लिख दो Jan first. Cash account debit to capital account. Cash के सामने डेबिट कॉलम आ जाएगा फिफ्टी थाउजेंड, कैपिटल के सामने क्रेडिट कॉलम में आ जाएगा फिफ्टी थाउजेंड और नरेशन आ जाएगी being commenced business with cash. Next transaction है हमारे पास जैन सेकंड की, open a current account by personal cheque three lakh fifty thousand. Bank हमारा आर्टिफिशियल पर्सन है, रिसीवर है, डेबिट करेंगे। ऑनर हमारा पर्सन है, गिवर है, क्रेडिट करेंगे। इसको रिकॉर्ड करते हैं Jan second, bank account debit to capital account. Bank के सामने डेबिट कॉलम आ जाएगा थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड और कैपिटल के सामने क्रेडिट कॉलम आ जाएगा थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। नरेशन आ जाएगी being open a current account by personal cheque. Next transaction आ गई हमारे पास जैन टेंथ की, purchase machinery against cheque one lakh rupees. अब इसमें मशीन परचेज के लिए कोई भी एसेट, कोई भी गुड्स हमने परचेज की हो उस पर सीजीएसटी तो लगना ही होता है, सीजीएसटी, एसजीएसटी या फिर आईजीएसटी, जीएसटी टैक्स तो कैलकुलेट करना ही पड़ता है। सो, इस पे भी हम करेंगे। इसमें हमारा स्टेशन नहीं क्लियर कहाँ से परचेज किया तो हम इसको लोकल ही मान लेंगे, मतलब इंट्रा स्टेट मान लेंगे, तो सीजीएसटी और एसजीएसटी कैलकुलेट करेंगे। ठीक है। मशीन कितने की है? वन लाख की। वन लाख पर सिक्स परसेंट कैलकुलेट कर लो सीजीएसटी और एसजीएसटी बोथ। सिक्स परसेंट का कितना आ गया? सिक्स थाउजेंड ईच। अब इसमें हम फोर अकाउंट मेंटेन करेंगे, पहला मशीन अकाउंट, दूसरा सीजीएसटी इनपुट अकाउंट और तीसरा एसजीएसटी इनपुट अकाउंट और चौथा बैंक, क्योंकि पेमेंट चेक से हो रही है। अब मशीन हमारा एसेट्स है, कम दिन हो रहा है, डेबिट करेंगे। सीजीएसटी इनपुट अकाउंट और एसजीएसटी इनपुट अकाउंट हमारा एक्सपेंस है, उसको भी डेबिट करेंगे। बैंक अकाउंट हमारा आर्टिफिशियल पर्सन है, गिवर है, उसे हम क्रेडिट करेंगे। इसकी Journal Entries रिकॉर्ड कर लेते हैं। डेट कॉलम लिखो Jan tenth, machine account debit, CGST input account debit, SGST input account debit to bank account. Machine account के सामने डेबिट कॉलम में जाएगा one lakh, SGST input account के सामने डेबिट कॉलम में जाएगा सिक्स थाउजेंड और एसजीएसटी इनपुट अकाउंट के सामने डेबिट कॉलम में जाएगा सिक्स थाउजेंड और बैंक के सामने क्रेडिट कॉलम में जाएगा one lakh twelve thousand. Total amount जितना भी है टैक्सेस इंक्लूड करके। नरेशन आ जाएगी हमारे पास being machinery purchased by cheque.
नेक्स्ट ट्रांजैक्शन हमारे पास जैन 15 की, paid wages for installation of machinery. Wages हमारा एक्सपेंस होता है, लेकिन हम इसमें दो अकाउंट ट्रीट करेंगे, मशीन अकाउंट और दूसरा कैश अकाउंट। मशीनरी हमारा एसेट्स है, कम दिन हो रहा है क्योंकि हम उसको फिट कर रहे हैं, उस पर वेजेस पेमेंट हो रही है ना, तो वो मशीन अकाउंट को डेबिट करना है, तो वो भी कम दिन हो रहा है, उसको क्या करेंगे, डेबिट। कैश हमारा एसेट्स है, गोज आउट हो रहा है, उसे हम क्रेडिट करेंगे। इसकी Journal Entry बन जाएगी हमारे पास जैन 15 की machinery account debit to cash account. Machinery account के सामने डेबिट कॉलम आ जाएगा 2000 और कैश अकाउंट के सामने क्रेडिट कॉलम आ जाएगा 2000। छोटी सी रेस लिखते हैं इसकी, being wages paid for installation of machinery. Next transaction है हमारे पास जैन 20 की, purchase timbers from Singh and company Ludhiana Punjab of the list price rupees 20,000, allow 10% trade discount. और 20% इसका क्या है, लिस्ट प्राइस है, उस पर 10% ट्रेड डिस्काउंट है। तो सबसे पहले हम ट्रेड डिस्काउंट निकालेंगे, उसके बाद इस पर टैक्सेस कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। 20,000 का 10% किया तो कितना है, 2,000। तो हमारे पास प्राइस कितना आ जाएगा, परचेज प्राइस 18,000। अब लुधियाना से ही परचेज किया है, लुधियाना में ही हमारा बिजनेस है, तो CGST SGST लगेगा, वो भी 18,000 पर कैलकुलेट होगा, कितना, 6%। 18,000 का 6% किया तो कितना आ गया, 1080 ईच। इसमें 4 अकाउंट मेंटेन हो गए, purchase account, CGST input account, SGST input account और mister Singh and company account. Purchase account हमारा एसेट होता है, गुड्स है हमारे पास, गुड्स कम इन हो रही है तो क्या करेंगे, डेबिट। CGST इनपुट अकाउंट और SGST इनपुट अकाउंट हमारे एक्सपेंसेस हैं, उनको भी क्या करेंगे, debit. Singh and company account artificial person है, वो भी गुड्स बेच रहा है, मीन्स टिम्बर्स बेच रहा है, तो उसे हम क्या करेंगे, वो गिवर हो गया, गिवर को क्या करते हैं, क्रेडिट। अब इसकी Journal Entry रिकॉर्ड कर लेते हैं। डेट कॉलम में देखिए Jan 20 purchase account debit, CGST input account debit, SGST input account debit to Singh and company account Ludhiana. Purchase account के सामने डेबिट कॉलम में देखिए 18,000, CGST इनपुट अकाउंट के सामने आ जाएगा 1080 और SGST इनपुट अकाउंट के सामने भी आ जाएगा डेबिट कॉलम के 1080 और सिंह एंड कंपनी के सामने क्रेडिट कॉलम आ जाएगा टोटल अमाउंट कितना, 20,160। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन हमारे पास जैन 25 की, out of the above timber used for furnishing the office. अब जो हमने टिम्बर खरीदा है, लकड़ खरीदी है, उसको हम यूज कर रहे हैं ऑफिस को फर्निश करने के लिए, मींस हम गुड्स को एसेट में कन्वर्ट कर रहे हैं। इसमें हम दो अकाउंट ट्रीट करेंगे, पहला तो फर्नीचर अकाउंट, क्योंकि हम एसेट बन रहा है नया, फर्नीचर बन रहा है ना, फर्निशिंग हो रही है, एक तो फर्नीचर बन गया, और दूसरा करेंगे परचेज अकाउंट, क्योंकि जो टिम्बर हमने परचेज किया था अब वो ऑफिस में यूज हो गया, तो परचेज को माइनस कर देंगे, ठीक है। फर्नीचर अकाउंट हमारा एसेट्स है, कम्स इन हो रहा है, उसे डेबिट कर देंगे। गुड्स अकाउंट हमारा एसेट्स है, वो गोज आउट हो रहा है, उसे हम क्रेडिट कर देंगे परचेज अकाउंट को।
अब इसकी Journal Entry क्या बन गई, डेट कॉलम लिख दो Jan twenty fifth, office furniture account debit to purchase account. Office furniture के सामने डेबिट कॉलम आ जाएगा फाइव थाउजेंड और टू परचेज अकाउंट के सामने क्रेडिट कॉलम आ जाएगा फाइव थाउजेंड। अब नरेशन लिख देते हैं इसकी, being on stock used for making office furniture. Next transaction है हमारे पास जैन थर्टी फर्स्ट की, sold timber to Rakesh of the list price rupees ten thousand and allowed him ten percent discount. अब टिम्बर हमने राकेश को बेचा है, जहां पर पेमेंट के बारे में कोई क्लियर नहीं, तो ये तो हमारी क्रेडिट ट्रांजैक्शन होगी, हम राकेश का अकाउंट ट्रीट करेंगे और जो भी प्राइस बेचना है उस पर टेन परसेंट पहले तो डिस्काउंट लेस करके उस पर टैक्सेस लगेंगे, ठीक है। टेन थाउजेंड से टेन परसेंट सब्ट्रैक्ट किया तो हमारे पास कितना आ गया नाइन थाउजेंड। अब जहां पर जेवी ने बताया कि राकेश कहाँ से बिलोंग करता है, पंजाब से करता है, यूपी से करता है, महाराष्ट्र से करता है, कुछ नहीं बताया, तो हम जो इंट्रा स्टेट ही मान लेंगे। इस पे हम सीजीएसटी और एसजीएसटी का अमाउंट कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। नाइन थाउजेंड पे सिक्स परसेंट अमाउंट कर लो, वो दोनों का आ जाएगा कितना आ गया फाइव हंड्रेड फोर्टी ईच। अब इस ट्रांजैक्शन में चार अकाउंट ट्रीट होंगे, Rakesh account, sales account, CGST output account और एसजीएसटी आउटपुट अकाउंट। राकेश पर्सन है, रिसीवर है, डेबिट करेंगे। सेल्स गुड्स है, गोज आउट हो रही है, क्रेडिट करेंगे। सीजीएसटी आउटपुट और एसजीएसटी आउटपुट हमारी इनकम है, उसको भी हम क्रेडिट करेंगे। अब इसकी भी Journal Entry रिकॉर्ड कर लेते हैं। जैन थर्टी फर्स्ट की Rakesh account debit to sales account to CGST output account to SGST output account. Rakesh के सामने डेबिट कॉलम में जाएगा टेन थाउजेंड एटी और सेल्स के सामने क्रेडिट कॉलम में जाएगा नाइन थाउजेंड और सीजीएसटी आउटपुट अकाउंट के सामने आ जाएगा फाइव फोर्टी और एसजीएसटी आउटपुट अकाउंट के सामने क्रेडिट कॉलम आ जाएगा फाइव फोर्टी। और नरेशन लिखते हैं being good sold to Rakesh. Next journal entry है हमारे पास फेब टेंथ की, issue to Singh and company a cheque in full settlement of rupees twenty thousand. Singh and company को चेक इशू हो रहा है फुल सेटलमेंट में। अब पीछे जाके एक एंट्री देखते हैं पहले कि सिंह एंड कंपनी को पैसे देने कितने थे। सिंह एंड कंपनी की हमारे पास एंट्री है जैन ट्वेंटियथ की, तो आप जैन ट्वेंटियथ की एंट्री चेक करो पहले। तो सिंह एंड कंपनी का टोटल पैसे हमने देने थे ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड सिक्सटी, पे हम कर रहे हैं ट्वेंटी थाउजेंड, तो वन हंड्रेड सिक्सटी क्या हो गया हमारा डिस्काउंट।
और अब
तो इस Journal Entry में तीन अकाउंट ट्रीट होंगे, पहला सिंह एंड कंपनी अकाउंट, दूसरा बैंक अकाउंट, तीसरा discount received account. Singh and company account artificial person है, वो रिसीवर है, उसको हम डेबिट कर देंगे। बैंक हमारा आर्टिफिशियल पर्सन है, वो भी गि-, वो गिवर है, उसको हम क्रेडिट कर देंगे। डिस्काउंट रिसीव हमारा क्या है, गेन है, गेन को हम क्या करते हैं, क्रेडिट।
अब इसकी Journal Entries रिकॉर्ड कर देते हैं। डेट में लिख दो Feb tenth, Singh and company account debit to bank account to discount received account. Singh and company account के सामने डेबिट कॉलम में देगा 20,160 और बैंक के सामने क्रेडिट कॉलम में देगा टेन ट्वेंटी थाउजेंड और डिस्काउंट रिसीव्ड के सामने क्रेडिट कॉलम में देगा 160 और नरेशन लिख देंगे being paid to Singh and company by cheque and received discount. Next transaction है हमारे पास फेब फिफ्टींथ की, receive from Rakesh in full settlement rupees ten thousand. अब क्वेश्चन में पहले आप राकेश की भी एंट्री देख लो किस डेट की है। राकेश की एंट्री है जैन थर्टी फर्स्ट की। सो, इसको हमने कितने का अमाउंट बेचा था, मतलब कितने पैसे इससे लेने थे वो चेक कर लो आप। राकेश से हमने टोटल टेन थाउजेंड एटी रुपीज लेने हैं, तो अभी हम रिसीव कितना कर रहे हैं टेन थाउजेंड। सो एटी रुपीज हमारा क्या हो गया, डिस्काउंट अलाउड। इसमें तीन अकाउंट ट्रीट होंगे, cash account, discount allowed account और राकेश अकाउंट। कैश अकाउंट हमारा एसेट्स है, कम्स इन हो रहा है उसे हम डेबिट करेंगे। डिस्काउंट अलाउड हमारा एक्सपेंस है उसे भी हम डेबिट करेंगे। राकेश पर्सन है वो गिवर है उसको हम क्रेडिट करेंगे। अब इसकी Journal Entries रिकॉर्ड कर लेते हैं बुक्स में। डेट लिख लो Feb fifteen, cash account debit, discount allowed account debit to Rakesh account. Cash के सामने डेबिट कॉलम में जाएगा टेन थाउजेंड, डिस्काउंट अलाउड के सामने डेबिट कॉलम में आ जाएगा एट्टी और टू राकेश के सामने क्रेडिट कॉलम में आ जाएगा टेन थाउजेंड एट्टी। तो नरेशन क्या लिख देंगे, being payment receive from Rakesh. तो नेक्स्ट ट्रांजैक्शन हमारे पास फेब ट्वेंटी की पेड वेजेस फिफ्टीन थाउजेंड। इसमें एक अकाउंट वेजेस का ट्रीट हो जाएगा, दूसरा कैश का, क्योंकि कैश जा रहा है। सो वेजेस हमारे एक्सपेंसेस है उसको डेबिट होते हैं, कैश गोज आउट है वो क्रेडिट कर देंगे। Journal Entries बन जाएगी हमारी, डेट लिख दो फेब ट्वेंटी की, wages account debit to cash account. Wages के सामने डेबिट कॉलम लिख दो फिफ्टीन थाउजेंड और कैश के सामने क्रेडिट कॉलम लिख दो फिफ्टीन थाउजेंड। नरेशन आ जाएगी being wages paid. Next and last transaction हमारे पास फेब ट्वेंटी एट की, issue a cheque for rupees five thousand in favour of the landlord for rent of February. अब फरवरी मंथ का रेंट पे कर रहे हैं हम, कितना रेंट है फाइव थाउजेंड। तो रेंट हमारा एक्सपेंसेस है, एक्सपेंसेस को हम क्या करते हैं डेबिट कर रहे हैं बाय चेक, तो बैंक से जाएगा, बैंक हमारा आर्टिफिशियल पर्सन है, गिवर है, उसे हम कर रहे हैं क्रेडिट। Journal Entries बन जाएगी हमारी, डेट कॉलम लिख दो Feb twenty eight, rent account debit to bank account. Rent account के सामने डेबिट कॉलम में आएगा फाइव थाउजेंड और बैंक अकाउंट के सामने क्रेडिट कॉलम में आ जाएगा फाइव थाउजेंड। नरेशन लिख देते हैं being rent paid to landlord. आज की सबकी सारी ट्रांजैक्शन हमने कर दी। अगर कोई भी किसी भी ट्रांजैक्शन में किसी प्रकार का कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट कीजिए, कमेंट में पूछिए, हम जल्द से जल्द उसका रिप्लाई करेंगे। सो कमेंट जरूर करें, वीडियो को शेयर करें जितना ज़्यादा हो सकता है, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर, प्रेस करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। So thanks for watching, bye bye, good morning, good afternoon, good evening, good night, जब भी आप वीडियो को देख रहे हो। सत श्री अकाल।